हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका reasoning की क्लास में। आज हम लोग देखेंगे reasoning से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में पूछा गया है। RRB, NTPC, railway, SSC, MTS सभी एग्जाम्स के लिए reasoning बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? तीन है, आठ है, चार है, तीन सौ चौरासी, एक सौ छियासी, चार सौ छप्पन, तीन सौ छाछठ। यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया गया है। कौन सी संख्या आएगी, किस लॉजिक पे ये लगा हुआ है? तो अगर मैं देखेंगे तीन है, एक है, फिर चार है, फिर तीन है, इसमें तो कोई लॉजिक लग नहीं रहा है। इसके बीच में भी अंतर देखेंगे तो ये क्या हो रहा है, उस तरह से नहीं अंतर दिख रहा है। हम देखेंगे इन सब का अगर मैं सभी रूल्स अप्लाई कर ले रहे हैं और रूल फॉलो नहीं कर रहा है तो हम क्या देखेंगे, इन तीनों का योग देखेंगे। यानी कि हम देखेंगे तीन प्लस आठ और प्लस चार, आठ चार बारह और तीन पंद्रह हो गया। इसी तरह से देखेंगे तो एक प्लस आठ प्लस छः, आठ छः चौदह, एक पंद्रह हो गया। इसी तरह से चार पाँच, पाँच चार नौ छः पंद्रह, चार प्लस पाँच प्लस छः बराबर पंद्रह आ रहा है। तीन प्लस छः प्लस छः बराबर ये भी पंद्रह आ रहा है। अब इस ऑप्शन में से चेक कीजिए कौन सा पंद्रह आएगा। छः पाँच ग्यारह, नौ एक दस दो बारह, आठ दो दस पाँच पंद्रह, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही है। यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा, तो यहाँ पे आएगा आठ दो पाँच। अब इसका प्लस करेंगे ना सम, तो देखिए आठ प्लस दो प्लस पाँच बराबर पंद्रह। तो इस तरह से ये लॉजिक लगा करके इस क्वेश्चन को हम लगा सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही है इसका। reasoning का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, सभी एग्जाम्स में ये पूछा जा रहा है, तो ध्यान से देखिए। उस विकल्प का चयन कीजिए जो प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, आरपीएफ का हो, NTPC हो, एसएससी हो, सभी में reasoning का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब कह रहे हैं दो सौ पैंतालीस का इकतालीस हजार छह सौ पच्चीस से वही संबंध है, तो तीन सौ ग्यारह का उसी नंबर से क्या संबंध, यहाँ पे कौन सा नंबर होगा आपसे पूछा जा रहा है। अब इस नंबर को देखेंगे ना तो इसको लिख लीजिए, दो है और फिर ये चार है और फिर ये पाँच है, ऐसे ही तो है। दो का स्क्वायर कर दीजिए तो दो का स्क्वायर करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, चार मिल जाएगा। चार का स्क्वायर कर दीजिए तो हमको मिल जाएगा सोलह, और पाँच का स्क्वायर कर दीजिए तो दोस्तों हमको मिल जाएगा पच्चीस। देखिए चार सोलह पच्चीस। इसी तरह से यहाँ पे देखेंगे तो तीन का स्क्वायर कर देंगे तो हमको मिल जाएगा नौ, एक का स्क्वायर करेंगे तो हमको मिलेगा एक, और फिर एक का स्क्वायर करेंगे तो हमको मिलेगा एक। यानी कि यहाँ पे कौन सा नंबर होगा, नौ एक एक। ये आपका आंसर होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है दोस्तों। इस क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया है किसी सांकेतिक भाषा में डी ए सी को पी ए आई लिखा जा रहा है। आप भी लिख लीजिए, डी ए और सी को क्या लिखा गया है सांकेतिक भाषा में, तो पी ए आई लिखा गया है, पी ए आई लिखा गया है। अब यहाँ पे देखेंगे ना, डी का नंबर क्या होता है, चार होता है, ए का नंबर एक होता है और सी का नंबर तीन होता है। पी देखेंगे तो पी का नंबर क्या होता है दोस्तों, तो पी का नंबर होता है सोलह, ए का नंबर वन है और आई का नंबर नौ है, नौवे नंबर पे आता है। अब देखिए चार का स्क्वायर हम कर देंगे तो सोलह मिल गया, एक का स्क्वायर कर देंगे तो हमको एक मिल गया और तीन का स्क्वायर कर देंगे तो नौ मिल गया। यही तो इसमें इसी तरह का रिलेशन तो स्टेब्लिश हो रहा है। इसको लिख करके देखिए सी बी ई, तो सी बी और ये है आपका ई। सी का नंबर क्या है, तीन होता है, बी का नंबर क्या है, दो होता है और ई का नंबर क्या है, तो पाँच है। सबका स्क्वायर कर लीजिए, इसका भी स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर। तो आपको स्क्वायर करेंगे दोस्तों तो इसके जगह पे क्या मिलेगा आपको, तो नंबर पहले लिखें, तीन का स्क्वायर नौ लिखेंगे, दो का स्क्वायर चार लिखेंगे, पाँच का स्क्वायर पच्चीस लिखेंगे। ध्यान से देखिएगा, नौ के जगह पे आप क्या लिखेंगे तो आई लिखेंगे, क्योंकि नौ आई को रिप्रेजेंट कर रहा है। चार की जगह पे क्या लिखेंगे तो डी लिखेंगे, चार डी को रिप्रेजेंट करता है। अब पच्चीस के जगह पे क्या लिखेंगे, ये पच्चीस एक पाँच का स्क्वायर किए तो आया है, जैसे सोलह चार का स्क्वायर किए थे तो आया था, उसी तरह पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस के नंबर पे क्या आएगा तो वाई आएगा। तो I D Y यानी सी बी ई किसको रिप्रेजेंट करेगा, I D Y को। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है दोस्तों। इस क्वेश्चन में देखेंगे कौन सा विकल्प श्रृंखला को पूर्ण करेगा। यहाँ पे पूरा करना है श्रृंखला को। यहाँ पे देखेंगे ना तीन है नौ, यहाँ पे तीन अक्षर दिया है, इसको ध्यान से देखिए। फिर यहाँ पे दो अक्षर दिया है, इसको ध्यान से देखिए। यहाँ पे देखेंगे अगर मैं ना तो नौ है, एक है, तीन है, ये नौ के बाद एक आ रहा है, एक के बाद तीन आ रहा है और यहाँ पे तीन के बाद छः आ रहा है। तो हम तीन के बाद यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, छः लिख सकते हैं। यहाँ पे तीन के बाद फिर हम क्या लिख सकते हैं तो छः लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे हमने छः भर दिया, यहाँ पे हमने छः भर दिया। नौ के बाद क्या लिखेंगे तो यहाँ पे एक लिखेंगे, क्योंकि नौ के बाद एक है तो यहाँ पे हम एक लिख सकते हैं। फिर आगे देखेंगे तीन छः, तीन छः के बाद क्या लिख सकते हैं दोस्तों, तो तीन छः, यहाँ पे छः लिखे हैं तो नौ लिखेंगे, तो यहाँ पे हम नौ भर देंगे, तो यहाँ पे नौ लिख लीजिए, नौ। फिर एक के बाद हम क्या लिखेंगे तो दोस्तों एक के बाद तीन है तो यहाँ पे हम तीन लिख सकते हैं। फिर तीन लिखे हमने तो तीन लिख लिया। फिर छः के बाद हम क्या लिख सकते हैं तो छः के बाद हम जानते हैं क्या लिखते हैं, नौ लिखते हैं, तो यहाँ पे नौ लिख देंगे, तो यहाँ पे हमने नौ लिख दिया। छाछठ उन्नीस उनतालीस, छाछठ उन्नीस उनतालीस, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। इस तरह से ट्रिक लगा करके इस क्वेश्चन को आप सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है y बराबर पचास, डी डी ए बराबर अट्ठारह है, एच ए के क्या होगा। ध्यान से समझिएगा, y का वैल्यू कितना होता है, y किस नंबर पे आता है, पच्चीस पे आता है। पच्चीस का अगर मैं हम दोगुना कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, पचास मिल जाएगा। सीधा सीधी दिख रहा है, डी डी और ए कितने नंबर पे आता है, तो इसको देखेंगे डी का वैल्यू चार है, प्लस चार है और प्लस एक है। इन सबको जोड़ करके अगर मैं हम क्या कर दें, तीन से मल चार चार आठ एक दो से मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि इसमें दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे भी हमको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो कितना आ जाएगा, चार चार आठ और एक नौ, नौ दूनी अट्ठारह आ गया आपका, ऐसे आ रहा है। उसी तरह से अगर हम एच ए और के का नंबरिंग कर लें तो एच किस नंबर पे आता है, तो एच जो है आठ नंबर पे आ रहा है, एक जो है ए जो है वो एक नंबर पे आता है। के का नंबरिंग क्या होता है, तो के जो होता है वो ग्यारह नंबर पे आता है आपका। अब इन सबको जोड़ करके आपको क्या करना है, दो से मल्टीप्लाई कर लेना है। देखिए आठ और एक नौ, नौ और ग्यारह बीस, और बीस का दो में गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। सिंपल सा लॉजिक है, बस समझने की जरूरत है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी जो है सही है। इस तरह से NTPC, एसएससी, एमटीएस कोई भी एग्जाम रहे, थोड़ा सा आप प्रैक्टिस कर लेंगे अगर मैं, तो आपका reasoning बहुत ही अच्छा हो जाएगा दोस्तों। आप हमारे साथ reasoning का प्रैक्टिस करते रहिए, इसी तरह से reasoning के प्रश्न हम ला, लाते रहेंगे। आप इसी के साथ क्वेश्चन दिया गया है, पचपन विद्यार्थियों की कक्षा में रमन का स्थान बाएं से पच्चीसवां है। देखिए इसको एक कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, इधर से अगर मैं हम लिखेंगे तो ये होता है बाएं, बाएं, ठीक है, इसको बाएं बोलते हैं। और अगर मैं इधर से हम काउंटिंग करते हैं, इधर से काउंटिंग करते हैं तो इसको बोला जाता है दाएं, ठीक है। तो इस बात को याद रखिएगा। अब क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि रमन का बाएं से पच्चीसवां स्थान है, तो यहाँ पे पच्चीस नंबर पे बाएं से है रमन, तो पच्चीस है, इधर से पच्चीसवां नंबर है, तो इधर कितने लड़के अभी होंगे, इधर अगर मैं लड़कों की संख्या देखेंगे तो कह रहे हैं पचपन कुल विद्यार्थी हैं, पचपन में से पच्चीस ठो निकाल देंगे तो कुल विद्यार्थियों की संख्या इधर अभी तीस ठो बची होगी। पच्चीस और तीस कितने हो जाएंगे, यहाँ पे पचपन हो जाएंगे। अब कह रहा है इधर से रमन का स्थान कितना होगा, तो तीस ठो तो यहाँ तक होंगे और एगो रमन, तो इधर से रमन का स्थान कौन सा हो जाएगा, तो इधर से रमन का स्थान इकतीसवां हो जाएगा, क्योंकि तीस बचे हैं और एक रमन इकतीस, इधर से गिनेंगे इकतीस और इधर से गिनेंगे पच्चीस, तो इस तरह से रमन का स्थान क्या हो जाएगा, इकतीसवां हो जाएगा। इस क्वेश्चन को चाहे तो दोस्तों आप ऐसे भी लगा सकते हैं, पचपन माइनस पच्चीस और प्लस एक कर सकते हैं। ये भी आपका एक ट्रिक है जिसके माध्यम से आप आंसर फाइंड कर सकते हैं। पचपन में से पच्चीस माइनस करेंगे आएगा तीस, और तीस में एक प्लस कर देंगे तो आपको मिल जाएगा इकतीस। आप ऐसे लगाइए, चाहे ये वाला लॉजिक लगा करके लगाइए, आसानी से क्वेश्चन लग जाएगा। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों सही है।
यहाँ क्वेश्चन में दिया गया है N F T Q G W T H J W I C. आप चाहें तो इसका नंबरिंग भी कर सकते हैं और चाहें तो डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। देखिए एन के बाद क्यू है, एन के बाद क्यू दिया हुआ है तो यम एन ओ पी यानी कि दो प्लस कर रहा है और उसके बाद क्यू लिख रहा है। क्यू के बाद टी दिया हुआ है, देखिए ये लॉजिक लगता है कि नहीं, क्यू के बाद टी दिया हुआ है तो क्यू आर एस यानी कि दो प्लस इसमें कर रहा है और आगे लिख रहा है टी। टी के बाद डब्लू दिया हुआ है तो इसको देखिए टी यू भी डब्लू इसमें भी दो प्लस कर रहा है और तब आगे यहाँ पे क्या लिखेगा, डब्लू एक्स वाई दो प्लस कर लेगा और यहाँ पे लिखेगा जेड, तो हमको मिल गया जेड। ठीक है, दूसरा आप देखेंगे इसी तरह से एफ और जी के बीच में कितने का अंतर है, F A B C D E F, यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है। एफ के बाद जी, जी के बाद एच डायरेक्ट दे रहा है, कोई डिफरेंस नहीं है। जी के बाद एच, एच के बाद आई और आई के बाद यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, तो यहाँ पे होगा आपका आई जे हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कोई अंतर नहीं दिया हुआ है तो जे लिख लीजिए। अब देखिए टी यू भी डब्ल्यू, यहाँ पे दो का अंतर दिया हुआ है, इन दोनों के बीच में दो का अंतर दिया हुआ है, डब्ल्यू एक्स वाई जेड यहाँ पे दो का अंतर दिया हुआ है, फिर ए बी सी दिया हुआ है, डी ई यहाँ पे क्या होना चाहिए, एफ होना चाहिए, यानी कि क्या होना चाहिए, J Z J F, Z J F. Option number C जो है इसका सही है। इस क्वेश्चन को चाहे तो नंबरिंग करके कर सकते हैं, चाहे तो इस तरह से कर सकते हैं, दोनों प्रोसेस आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, एक सर्कल बनाया है, फिर सर्कल के अंदर सर्कल और नंबर सब दिया हुआ है। यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या होगा। इस तरह का क्वेश्चन अक्सर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछा जाता है फिगर बना करके। आपको ध्यान देना है ना कि यहाँ पे जो नंबर है ना, ये सत्ताईस है, ये सत्ताईस है, ये दो सौ सोलह है, ये कहाँ से आया है? पाँच पच्चीस पच्चीस और दो दूनी चार नहीं आएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस और दो सत्ताईस आ जाएगा। बारह बारह हम चौवालीस में छः जोड़ेंगे दो सौ सोलह आएगा नहीं। तो कैसे आया है ये सत्ताईस, हमको चेक करना है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है पाँच और दो, पाँच और दो का अंतर देखें हम दोस्तों कितना आएगा, तीन आएगा। और तीन का क्यूब कर देंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, सत्ताईस मिल जाएगा। इसी तरह से बारह और छः के बीच का अंतर देखेंगे डिफरेंस तो कितने का आएगा, छः का आएगा। और छः का क्यूब कर देंगे तो हमको छः दो सौ सोलह मिल जाएगा, इतना तो मिलेगा ना। अब देखिए दस और सात के बीच अंतर करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। और तीन का क्यूब करेंगे तो हमको कितना मिलेगा यहाँ पे, तो सत्ताईस मिलेगा, वही सत्ताईस लिखा हुआ है। तो ये तीनों में अप्लाई हो रहा है, ये माइनस करके क्यूब करके जो आ रहा है वही यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसमें भी यही रूल अप्लाई होना चाहिए। आठ में से तीन माइनस करेंगे कितना आएगा, तो पाँच आएगा। और पाँच का क्यूब कर दीजिए तो कितना आना चाहिए, एक सौ पच्चीस आएगा, यानी इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या होगा, एक सौ पच्चीस। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही है। आशा करता हूँ reasoning से रिलेटेड ये सभी प्रश्न आपको अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। कहीं पर भी कुछ कमी रह गई है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.